कि अभी हाल ही के दिनों में क्रिप्टो करेंशी को उपर लेके बहुत से न्यूजी जो है अपने चैनल पर लेके आ रहा हूं इससे पहले भी मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि कैसे जो है इस पर एक बिल जो है आने की त्यारी हो रही है और सब्सक्राइब की जा सकती है और दूसरी तरवी हाल फिलाल में ही दो से तीन दिर पहले ही अभी प्रहामंति रेंदर मोदी जी ने अपने संसे दिये जो मेंबर से उनके साथ इसको लेकर मीटिंग की है और मीटिंग पर यह जो बाते खुलके आई है उनसार क्रिप्टो करेंशी पर किसी भी तरगा को पाबंदिया होंगी क्योंकि इस कमिटी में कुछ पाबंदियों को शामिल करने की बात भी कही गई है वो पाबंदिय किस तरह की है और क्या है उसके लिए आप पूरी वीडियो जो है देखिए चलिए शूर करते हैं उन पाबंदियों को जानने की तीन दिन दो हाई पावर्ड मेटिंग्स पहली के अध्यक्षता खुद पीएम ने की दूसरी में सभी पाटी के सांसत स्टेक होल्डर्स और एक्सपर्ट हुए शामिल मोधी सरकार के लिए अचानक से क्रिप्टो करंसी पहली प्राथमिकता बन गई है दरसल क्रिप्टो करंसी ने जिस तरह से निवेशकों को जबरदस रिटर्न दिये हैं और इसने ग्रोथ की संभावनाई दिखाई हैं उस से सभी का ध्यान इस गईर रेगूलेटिड करंसी की तरफ चला गया है अनुमान के मताबिक भारत में गरीब 10 करोर निवेशकों के 8000 करोर रुपए इसमें लगे हैं लेकिन किसी भी तरह के कानून के बगार इस रकम की सुरक्षा की कोई गैरंटी नहीं है ऐसे में मांग की जा रही है कि इसे कानूनी दायरे में लाया जाए संसदीय पैनल ने डिमांड की है कि निवेशकों की रकम को सुरक्षित रखने का इंतजाम किया जाए अखबारों में आ रहे क्रिप्टो करंसी के फुल पेज विग्यापनों से निवेशकों को भरमाया न जाए और पॉन्जी स्कीम्स के तहट निवेशक इनके जहांसे में आने से रोके जाएं लेकिन इस सब के बावजूद मान लिया गया है कि क्रिप्टो टेक्नोलोजी को रोका नहीं जा सकता है लेकिन इस बात पर भी अभी तक सहमती नहीं बन पाई है कि इस सेक्टर को कैसे रेगुलेट किया जाएगा इसे regulate करने में जो अरचने सामने आ रही हैं उनमें शामिल हैं सरकार क्रिप्टो करिंसी को रुपए के मुकाबले वैकलपिक मुद्रा मानने को राजी नहीं है इसमें होने वाले भारी उतार चड़ाओ और जोखिम के चलते इसे कमपणी का दरजा देना मुश्किल है साथी एक डर ये भी है कि क्रिप्टो करिंसी का इस्तिमाल मनी लॉंडरिंग और आतंक की मदद के लिए किया जा सकता है फाइनांशल सेक्टर्स पर नजर रखने वाले दोनों रेगुलेटर्स भी क्रिप्टो करिंसी को लेकर असहज है आर्बियाई ने जहां क्रिप्टो करिंसी को विट्टी इस्तिरता के लिए खत्रा बताया है तो वहीं सेवी ने इसे कमोरिटी मानने से इंकार करते हुए विट्टी असलाकारों को इन्हें निवेश विकल्प के तौर पर अपने लिस्ट से हटाने का आदेश दिया है इस बीच शनिवार को हुई पिये मोदी के हाई लेवल बैठक से साफ है कि सरकार क्रिप्टो करिंसी को बैन नहीं करेगी बलकि कानून के जरिये इसे नियंतरित करेगी लेकिन इसके विट्टी और सिक्यूरिटी से जुड़े खत्रों का समाधान खोजे बगार इस पे आगे नहीं बढ़ा जाएगा इसके साथ ही पैनल को ये भी देखना होगा कि नवी शकों के हितों के साथ खिलवार ना कुछा